जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। हम आइए कविता संग्रह के तीसरे कविता के बारे में हम बात करेंगे आज, जिसका नाम है खोरठा काठे पइदेक खँडी। खोरठा काठे पइदेक खँडी, जिसको लिखा है a k jha जी के द्वारा लिखा गया इस कविता संग्रह को। इसमें से कुल उन्नीस कविता है, वो सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके बात करेंगे और सारे प्रश्नों को यहाँ से हम लोग जो वो इम्पोर्टेंट प्रश्नों को हम लोग देखने वाले हैं। ये सारा आपका क्लास जो होगा वो mcq फॉर्मेट में होगा, यानी ऑब्जेक्टिव माध्यमों से होगा। अगर समय बचता है, अगर सारी चीज़ें अगर जो हमने हम लोगों ने टारगेट रखा है अगर वो पहले कंप्लीट हो जाता है तो हम लोग फिर कोशिश करेंगे कि एक बार जितने भी कविता है उसको जल्दी जल्दी से रिवीजन के तौर पे हम आपको कविता भी कंप्लीट करवा दें, जिस तरह से हम लोगों ने कहानी, नाटक और सभी चीज़ें हम लोगों ने देखा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आते हैं पहले प्रश्न पे। आज का पहला सवाल है कि खोरठा काठे पइदेक खँडी कर सही कथन लागे। तो आपको सही कथन इनमें से छांटना कि इनका सही आंसर क्या होगा। तो एकर लेखक डॉक्टर a k jha लागत, तो ये बिल्कुल सही है। एकर प्रकाशन उन्नीस सौ तिरासी और दो हज़ार चौदह में भेल रहे, तो यह भी सही है। पहला प्रकाशन उन्नीस सौ तिरासी में, दूसरा प्रकाशन दो हज़ार चौदह में हुआ। एकर में कुल उन्नीस वो कविता शामिल है, तो ये सभी आंसर जो वो सही है, यानी बिल्कुल डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर a k jha जी के बारे में सही कथन के छांटा, तो a k jha जी से संबंधित सही कथनों को आपको छांटना है। इनकर जन्म बीस जून उन्नीस सौ उनचालीस में भेल हला, तो ये सही है। इनकर जन्म थान चंडीपुर बोकारो लगे, यह भी सही है। च-, चंडीपुर बोकारो में इनका जन्म होता है बीस जून उन्नीस सौ उनचालीस को। इनकर मायक नाम कुसुम बाला और बापे नाम लक्ष्मी नारायण झा हलत। तो ये सारी चीज़ें तो आपको याद हो ही गया। साथ ही साथ एक डेट और आपको याद रखना है, उनतीस सितंबर, उनतीस सितंबर दो हज़ार तेरह, जिस दिन a k jha जी का निधन हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखने हैं और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लागे, तो इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है? तो बता दें कि इसकी पहली कविता तो है वो है चनफन मानुस, है ना, जबकि इसकी अंतिम कविता जो वो है छुआ साहित्य या तो फिर डीडी नुनू पापा खाऊ के नाम से कविता का नाम रखा गया है। तो बता दें कि इसमें से जो कविता खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, आयज हमर गीतेक देशे, क्योंकि पता है कि यह कविता जो है वो आपको खोरठा काठे पइदेक खँडी ना ही ये इसका है और ना ही आँखी गीत का है, ये माफ़ कीजिएगा एक मौनी फूल का है। ये कविता जो वो आँखिक गीत से संबंधित है, आँखिक गीत से संबंधित यह कविता है आयज हमर गीतेक देशे, जो कि पांडे जी के द्वारा लिखा गया यह कविता है। क्लियर हो गया, तो डी आंसर जो है वो सही आंसर हो जाएगा। जबकि खोरठा काठे पइदेक खँडी में चनफन मानुस, स्वागत और लौतन जुगुत भावय या लौतन जुगुत भावत, ये तीनों कविता जो है वो ए, a k jha जी के द्वारा लिखा गया है। क्लियर हो गया, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी इससे संबंधित नहीं है।
खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लगे, तो इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी के नाय लगे? डहरेक डोमानी, मानुस नामेड़ और राधा ले, ये तीन कविता तो इससे संबंधित है। जबकि अगर बात किया जाए हमर हाथे एक माला, यह कविता जो वो आँखी गीत से लिया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लागे, इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है? तो करिया काजरे घर से अगर आंख आपने आँखी गीत को पढ़ा होगा तो उसी से लिया गया यह कविता है। बाकी अन्य तीन कविता साध, कविता कांदना और भारतीय मोहड़ा, ये तीनों कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित है। जबकि ऊपर का ऑप्शन ए जो है यह आँखिक गीत से लिया गया कविता है, जिसका नाम है करिया काजरे घर से, पानुरी जी के द्वारा लिखा गया है। श्रीनिवास पानुरी ने इस कविता को लिखा है। खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लगे, इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है? तो भारतीय मोहड़ा वन और टू ये दोनों तो इसी से संबंधित है। मीरा चाही गोला नाय, अब देखिए मीरा चाही गोला नाय, इसका अर्थ क्या होता है? यानी सहायक चाहिए शासक नहीं, सहायक चाहिए शासक नहीं चाहिए हमें। तो कई बार बोलते हैं कि हमको सहायक चाहिए, यानी जो हमारी सहायता करे, वैसे लोग नहीं चाहिए जो हम पे सास करे, हम पर अत्याचार करे, जुल्म करे। तो हमको सहायक चाहिए, शासक नहीं चाहिए। तो उसी का अर्थ है मीरा चाहिए गोला नाई, है ना। तो साथ ही साथ ये सारा चीज़ आपको याद रखना है। और आज़ादी, ये तीनों कविता तो खोरठा काठे पइदेक खँडी ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। जबकि ऑप्शन डी जो है आपका, ऑप्शन डी हम देखल ही सत्य के, यह कविता आंखी गीत से संबंधित कविता है। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लागे, इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है? एकें तो करोला, करेला, तो अगर बात किया जाए यह जो है वो किससे संबंधित है? यह कविता जो वो आंखी गीत से लिया गया है। जबकि मीरा, मिलेट्स मर्सी और सबटल साड़ा, ये तीनों कविता जो है वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित है। तो ऑप्शन ए इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा, यानी एके तो करेला यह खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। खोरठा काठे पइदेक खँडी किताबें कविता नाय लागे, तो इनमें से कौन सी कविता जो वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से संबंधित नहीं है? तो खोरठा हाय खोरठा ये आंखी गीत से लिया गया एक कविता है जिसको श्रीनिवास पांडे जी के द्वारा लिखा गया है, है ना। जबकि गोटा टाका, मोरेक लुइर और जिंदगी नभान, ये तीनों कविता जो है वो खोरठा काठे पइदेक खँडी से लिखा गया, लिया गया है और इसको लिखा है ए के झा जी के द्वारा, जिनका पूरा नाम अजीत कुमार झा है। अगला सवाल है कि डीडू नूनू पापा खाऊ, है ना, इसको छुआ साहित्य भी कहा जाता है। कई जगह पे आपको छुआ साहित्य मिलेगा, है ना, छुआ साहित्य, इसको हम बाल साहित्य भी बोल सकते हैं, बाल साहित्य बोल सकते हैं या छुआ साहित्य। तो डीडी नूनू पापा खाऊ, दरअसल बच्चे को, बच्चे को यानी खिलाते हैं तो ये जब खिलाते हैं ना तो देखिए कई बार उसको जो वो बोलते हैं डीडी नुनू पापा खाओ, डीडी यानी डीडी चांग यानी खड़ा हो जाना, है ना। बच्चे को खड़ा करने के लिए हम लोग बोलते हैं डीडी नुनू यानी खड़ा हो जाओ। पापा खाओ, वहाँ पे पापा शब्द जो वो ये अपने पापा से नहीं, यहाँ पे पापा शब्द जो वो रोटी से लिया गया है। डीडी नुनू पापा खाओ यानी बाबू खड़ा हो जाओ रोटी खिलाएंगे, है ना, रोटी खाओ। तो यहाँ पे रोटी शब्द का प्रयोग किया गया पापा के जगह पे, है ना, ये आपको याद रखना है। पापा कोई खाने वाली चीज़ नहीं होती है, तो ये सारा चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो अगर सवाल में पूछा जाए कि यह किस पुस्तक से लिया गया है, तो खोरठा काठे पइदेक खँडी जो कविता संग्रह है उसी से लिया गया यह कविता है। और इस कविता संग्रह की ये आखिरी कहानी है जो कि ये उन्नीसवीं कविता है, कहानी नहीं कविता है, है ना, माफ़ कीजिएगा, उन्नीसवीं कविता है। क्लियर हो गया, सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगला सवाल है गलत मिलान के छांटा, इनमें से कौन सा जो है वो सही मिलान नहीं है। आपको ये बताना कि इनमें से कौन सा सही मिलान नहीं है। तो देखिए यहाँ पे एक दिया है चनफन मानुस, जिसको, जिसको लिखा गया उन्नीस सौ अड़सठ में, स्वागत उन्नीस सौ पचहत्तर में, तो ये भी सही है, स्वागत ये भी सही है। राधा ले उन्नीस सौ सड़सठ में, ये भी सही है, जबकि आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में नहीं। यह कविता जो लिखा गया है वो लिखा गया है कब, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में लिखा गया है। कब लिखा गया है, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में लिखा गया है आज़ादी कविता। देखिए यहाँ से कई तरह के प्रश्न बनते हैं, है ना। तो प्रश्न बनाने का अगर देखा जाए तो बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। हो सकता है कि एक टॉपिक से भी बीस बीस प्रश्न बनाया जा सकता है, लेकिन उन्हीं प्रश्नों को आप पढ़िए जहाँ से पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं। ऐसे तो पढ़ने के लिए बहुत सारा पढ़ा हुआ है, एक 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 में तो इकहत्तर बहत्तर कविता पढ़ना है तो पढ़ते रहिए। इतना इतना पढ़ने के लिए है कि आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन फिर भी बस हम लोगों का कोशिश है कि उसी में से कुछ ऐसे प्रश्नों को छांट करके आपके बीच में लाया जाए जो कि पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, है ना। बाकी के तो अगर बताने का हो तो बहुत सारा बताया जा सकता है। हो सकता है कि एक कविता से भी चालीस पचास प्रश्न बनाया जा सकता है, एक कविता से पचास प्रश्न बनाया जा सकता है, हर कविता से पचास प्रश्न बनाया जा सकता है। तो उस तरह से देखेंगे तो सात पचे सात पचे पैंतीस यानी लगभग तीन से चार हज़ार प्रश्न जो वो एक आपके एक कविता आंखी गीत से बन जाएगा, नहीं तो कम से कम दो हज़ार प्रश्न तो जरूर बन जाएगा वहाँ से। तो ऐसे में क्या है ना कि वहाँ पे नंबर मायने नहीं रखता कि कितना आप प्रश्नों की संख्या हल कर रहे हैं, ये मायने रखते हैं कि उस कविता को आप कितना समझा है और जो उसके इम्पोर्टेंट फैक्ट है उसको कितना आपने ध्यान रखा है, बस वहीं से प्रश्न भी आपके पूछे जाएंगे। क्लियर हो गया। और जो कविता का नाम है वो कविता नाम याद रखिए कि किस पुस्तक से लिया गया है, उसके लेखक याद रखिए। बार बार हम ये चीज़ दोहरा रहे हैं कि उसके लेखक को लेखक के बारे में याद रखिए, और साथ ही साथ उस कविता का अर्थ क्या होता है। जैसे यहाँ पे चनफन मानुस है, तो चनफन मानुस, चनफन शब्द का अगर यहाँ पे बात किया जाए कि चनफन कैसा शब्द होता है, चनफन माने होता क्या है, तो चेठगर या तो फिर बुद्धगर, यानी जो बुद्धिमान होता है उसको चनफन बोला जाता है। लिखा किसने है? a k jha ने लिखा है। चनफन मानुस में अगर बात किया जाए तो चनफन किस तरह का शब्द है, चनफन मानुस जो वो किस तरह का शब्द है, तो यह एक विशेषता बता रहा है कि यह मनुष्य जो है वो किस तरह का है, तो चनफन है, यानी बुद्धिमान है। ठीक है, जैसे बौका, चनफन है ना, जो भी इस करिया, गोर, ये सब जो वो विशेषता बताता है। तो यहाँ पे मनुष्य की विशेषता बतला रहा है कि वो कैसा है, तो चनफन मानुस है, यानी तेज है, बुद्धिमान है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। कुछ कुछ चीज़ें, कुछ ऐसे शब्दावली होते हैं जो कि कई बार कंफ्यूजन होता है और वो कठिन प्रश्न बनते हैं, प्रश्नों से वहाँ से उससे भी प्रश्न बनते हैं। जैसे कुछ हम प्रश्न आगे देखेंगे। चलिए, तो याद रखेंगे इसका गलत कौन सा मिलान है, ऑप्शन डी। इसका अर्थ क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ तिरासी, इसका जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। khortha काठे पइदेक खँडी, खोरठा काठे पइदेक खँडी में एक काठ कतेक बराबर हो तो एक काठ जो वो चालीस पहले के बराबर होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए कई जगह पे तीस पहला का भी एक काठ बनता है, लेकिन यहाँ पे जिस तरह से हम कविता में दिया हुआ है उसके आधार पे हम बात करेंगे, यहाँ पे चालीस पहला का जिक्र किया गया है, है ना, तो याद रखेंगे। और खोरठा काठे पइदेक खँडी, खंडी का अर्थ होता है उसका एक खंड। तो अगर खोरठा कहता है कि अगर खोरठा पूरा, मान लीजिए ये पूरा खोरठा है और ये पूरा जो वो चालीस है, तो इसको अगर हम आधा कर दें, एक खंड कर दें तो कितना हो जाएगा जी, बीस हो जाएगा। और ये बीस बता रहा है कि एक जो ये जो बीस है और ये बीस है, तो बीस की अगर बात किया जाए तो यह जो इसमें से पद्य भाग है, पद्य रचनाओं का जो वो इसमें से एक भाग है, और एक भाग जो है यहाँ पे गद्य रचनाओं को ले सकते हैं, है ना। खोरठा काठे पइदेक खँडी, यानी अगर खोरठा एक पूरा ए, कह सकते हैं कि खंड खंडी है, यानी एक पूरा पहला है, तो उसका खोरठा जो वो, ये माफ कीजिएगा, खोरठा अगर एक काठ है तो पैदे उसका जो वो एक खंड है। क्लियर हो गया। तो उसी का आधा भाग बताया जा रहा है कि खोरठा पूरा में अगर देखा जाए तो दो भागों में तोड़ सकते हैं, गद्य भाग और पद्य भाग, है ना। तो इस तरह से यहाँ पे बताया गया कि खोरठा का आधा भाग जो वो पद्य भाग है। क्लियर हो गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। लेकिन वही पूछ ले कि यहाँ पे खोरठा काठे पइदेक खँडी में पद्य को कितना बताया गया है, तो पद्य को कितना बताया गया है, बीस पहला बताया गया है, जबकि खोरठा को कितना बताया गया, एक काठ बताया गया, यानी खोरठा को चालीस पहला बताया गया है। तो दोनों चीजें याद रखना है। चनफन मानुस के माने किया हुआ है, तो चनफन मानुस का अर्थ होता है चेठगर या बुद्धि, बुद्धि, बुद्धिमान, है ना, तो बुद्धिमान होता है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ए, ऑप्शन में ए में दे रखा है चंचल, तो इसका भी अर्थ ये भी होता है, चंचल भी होता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन के अकॉर्डिंग माफ, यहाँ पे हो सकता है कि दूसरा अगर ढंग से बनाते तो ऑप्शन थोड़ा सा ये देख लीजिएगा, है ना। तो इसका अर्थ ये भी होता है और इसका अर्थ चंचल भी होता है, तो लेकिन ज़्यादा अच्छा आंसर ऑप्शन डी होगा, लेकिन ये दोनों ऑप्शन सही लग रहा है, है ना। तो ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, देख लीजिएगा इसको।
चनफन मानुस में चनफन के व्याकरण कोटि की है, तो चनफन का हमने पहले बता दिया, ये विशेषता बतला रहा है कि मनुष्य कैसा है तो चनफन है, है ना, तो मनुष्य की विशेषता बतला रहा है। अगर बोलते बोका मानुस, क्या बोलते? बोका मानुस, तो यहाँ पे मनुष्य की विशेषता क्या बता रहा है कि वो बेवकूफ़ है, है ना, बोका मतलब बेवकूफ़, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें आपको याद रखना है। करिया मानुस, तो करिया भी उसकी विशेषता बतला रहा है कि मानुस से वो कैसा है, करिया है, है ना। चलिए, जैसे बोलते हैं कि गाय, तो ये तो संज्ञावाची शब्द है, लेकिन बोले करिया गाय, तो करिया यहाँ पे क्या है, इसकी विशेषता बतला रहा है, करिया क्या है यहाँ पे विशेषता बतला रहा है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। लैर धैर कौन समास है, तो लैर धैर इस तरह का जब भी हमने बताया था कि इसको क्या कीजिए कि आप तोड़ तोड़ने का प्रयास करिए, तो क्या लिखिएगा, लैर आर धैर, लैर आर धैर। और जब भी बीच में आपको आर दिखे या दिखे अथवा दिखे तो वो सभी क्या होता है, वो सभी द्वंद्व समास के अंतर्गत आता है। वो सभी क्या आता है, द्वंद्व समास के अंतर्गत आता है। द्वंद्व समास को खोरठा में अड़सड़िया समास के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। साथ ही साथ हमने द्वंद्व समास को पहचानने का एक दो और तरीका बताया था कि या तो एक दूसरे का वो उल्टा होगा या विलोम जैसा होगा। जैसे माए बाप, है ना, हमने बताया था कि माए बाप, तो देखिए एक दूसरे का विलोम है या तो एक दूसरे के विलोम जैसा होता है, तो यहाँ पे एक दूसरे का विलोम है। ठीक उसी प्रकार से लैर धैर, उसी तरह से देखा जाए तो एक दूसरे का विलोम होगा या विलोम के जैसा होगा। जैसे दूध भात, दूध भात, तो यहाँ पे देखिए एक दूसरे का विलोम नहीं है, एक दूसरे का विलोम नहीं है, है ना, लेकिन फिर भी ये जो है वो द्वंद्व समास के अंतर्गत आएगा, यानी विलोम जैसा हो, विलोम हो, दोनों के बीच में हाइफन ये ध्यान नहीं रखिएगा। बहुत बहुत लोग बोल देते हैं कि बीच में योजक चिन्ह दिखे तो बता देना कि वो द्वंद्व समास है, नहीं, ऐसा नहीं है। हमने एक एग्जाम्पल लिया था, जैसे दिन दिन, ये द्वंद्व समास नहीं है, ये क्या है, ये अव्ययी भाव समास है। ये क्या है, अव्ययी भाव समास है। तो कई लोग यहाँ पे समझते हैं कि नहीं, जहाँ पे योजक चिन्ह होता है बीच में वो जो होता है वो द्वंद्व समास कहलाता है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। हमने समास में, समास के वीडियो में जो वो पूरा क्लियर अच्छे तरीके से इन चीज़ों को हम लोग हम लोगों ने देखा है। तो आप नहीं देखें तो समास का वीडियो आप देख लीजिएगा, वहाँ से सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। धन धन के माने की हवे, तो धन धन के माने की हवे। अब देखिए यहाँ पे दो तरह का सवाल आपसे यहाँ पे बन सकता है। पहला तो ये, यह किस तरह का ए, माने, इसका अर्थ क्या होता है, पल पल, हर घड़ी, बार बार। तो इसका आंसर तो हो गया डी। लेकिन अगर यहीं पे हम सवाल सवाल पूछ लें कि यह कौन सा समास है, तो देखिए इस तरह से आपने पढ़ा है, पल पल, बार बार, हर घड़ी, हर पल, है ना, पल पल यानी हर पल। तो ये क्या हुआ? अव्ययी भाव समास होता है। क्या होता है? अव्ययी भाव समास होता है। और अव्ययी भाव समास का प्रथम पद जो होता है यानी पूर्व पद जो होता है वो क्या होता है? प्रथम पद प्रधान होता है, प्रथम पद प्रधान होता है। ये हमने बताया था। जैसे दिन दिन पैत दिन, है ना, दिन दिन अगर लिखेंगे तो उसको क्या लिखेंगे? पैत दिन, पैत दिन। तो देखिए पैत यहाँ पे जो है वो क्या है? प्रथम पद है इसका, और दिन क्या है यहाँ पे? द्वितीय पद है। तो यहाँ पे प्रधान कौन सा है? तो पहला पद है, यानी पहला पद जो होता है वो अपरिवर्तित होता है, उसी को कहा जाता है प्रधान पद। ठीक है, इसी को हम बोलते हैं पूर्व पद प्रधान या तो फिर प्रथम पद प्रधान या पहला पद प्रधान, जबकि दूसरे को उत्तर पद प्रधान, दूसरा पद प्रधान, या तो फिर इसको, है ना, तो ये सारी चीजें आपको याद रखना है। या तो फिर इसे पर पद भी कहा जाता है, पर पद या उत्तर पद या द्वितीय पद, है ना, या दोसर पद। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखने। तो ये अव्ययी भाव समास का उदाहरण भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, चनफन मानुस कविता कौन वाद के सापट या समर्थन करा है? तो चनफन मानुस कविता कौन वाद के समर्थन या ए, समर्थन करता है? तो बता दें कि मानववाद का समर्थन यहाँ पे इस कविता में बात किया गया है। चनफन मानुस का अर्थ होता है चेतनशील बुद्धिमान मनुष्य, चेतनशील या बुद्धिमान मनुष्य। यहाँ पे बोलता है ना कि मनुष्य एक चेतनशील और बुद्धिमान प्राणी है। यह पल पल नया सोचते रहता है, अपने हित में नई नई कल्पनाएं करते रहता है, परंपरा की बाधाओं का बाधाओं को तोड़ करके पिछली जो भी मान्यताएं हैं, उपलब्धियों आदि आदि को छोड़ करके अपनी नई चीज़ों की खोज के बारे में लग जाता है, है ना। और बताया गया कि क्योंकि मनुष्य का मन जो वो निरंतर नवीन कल्पनाएं, नवीन उद्भावनाएं करते रहता है, हमेशा नई नई खोजें, नया नया अनुसंधान करते रहता है, प्रकृति के रहस्यों को टटोलते रहता है और अपने सामर्थ्य या कुव्वत और तरकीबों से वो इन चीज़ों को हमेशा जो वो एक नया आयाम देता आया है। अर्थात मनुष्य ही एकमात्र प्राणी है जो इस जगत के सारे प्राणियों से अलग और खास है और श्रेष्ठ माना जाता है। क्यों माना जाता है? तो ये सारी चीज़ें हमने बता दिया कि मनुष्य जो वो हमेशा जो वो नया नई चीज़ें सोचते रहता है। जैसे एक यहाँ पे आपको शब्द बार बार देखने को मिलता है ए, कि सकट ले रॉकेट तक, सकट ले रॉकेट तक, यानी सकट शब्द का जो प्रयोग वहाँ पे किया गया है वो किसके लिए किया गया है? तो बैलगाड़ी। और रॉकेट आप सभी को पता ही है, है ना, रेलगाड़ी। तो बता दें कि यहाँ पे बात किया गया कि एक समय ऐसा था कि लोग जो वो सकट यानी रेलगाड़ी से चला करते थे और आज लोग जो वो कहाँ तक, रॉकेट तक पहुँच गए। पहले लोग नीचे नीचे की सिर्फ धरती की बात करते थे, अब नीचे धरती के नीचे भी बात करते हैं, धरती के ऊपर भी बात करते हैं, यानी आकाश पाताल हर जगह पे आदमी मनुष्य जो वो अभी के समय में खोज कर लिया।
तो मनुष्य की उपलब्धियों के बारे में यहाँ पे बताया गया कि मनुष्य जो वो केवल एक, एक समय को सीमित नहीं है, उसकी सोच जो वो हमेशा बदलता रहता है, वो नई नई चीज़ें, नई नई तकनीक जो वो उसका आविष्कार करते रहता है। एक समय ऐसा था कि टेलीग्राम, टेलीग्राफ वगैरह चलता था, यानी चिट्ठी पत्री चलता था। अभी टेलीफोन, स्मार्टफोन आ गया, तो देखिए चीज़ें कितनी बदल गई है। तो ये सारी चीज़ें आपको तभी संभव भी हो पा रहा है कि आप हमें जो वो अच्छे से बैठ करके कहीं से भी सुन पा रहे हैं, है ना। तो ये कहीं ना कहीं मनुष्य का ही तकनीकी का विकास है। नहीं तो अगर मनुष्य शांत बैठ रहा था, बैठे रहता कि चलो भाई खा पी करके किसी तरह से जीवन काटो, तो उसी तरह से चलता रहता आज भी। तो ये सारी चीज़ें इसमें बताया गया है इस कविता के माध्यम से। स्वागत कविताएं कवि कैसन, इसका आंसर हमने बता दिया, हाँ मानववाद हमने बता दिया था। चलिए, स्वागत कविताएं कवि कैसन रीति नीति के स्वागत करे है। तो यहाँ पे स्वागत कविता में जो मनुष्य के बुद्धिक और विकास का सहायक बनता है उसी को जो है यहाँ पे बात किया गया और उसी का समर्थन यहाँ पे किया गया है, उसकी रीति नीतियों का समर्थन जो है यहाँ पे किया गया है। अगला सवाल देखते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। मकीन के माने की है वो? तो देखिए कई जगह पे खोरठा में आपको लेकिन, किंतु, परंतु ये सब नहीं दिखेगा, वहाँ पे खोरठा में मकीन शब्द का प्रयोग जो वो किया जाता है, है ना। तो वहाँ पे मकीन, मकीन का अर्थ क्या होता है, लेकिन, है ना, किंतु, परंतु, ये सभी की जगह पे जो वो मकीन शब्द का प्रयोग जो वो किया जाता है। तो डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हो, हो सकता है कि कई जगह पे आपको लेकिन के लिए ही किर्फ, सिर्फ जो है वो, लेकिन डिपेंड करता है कि वो किस तरह का अर्थ है, अर्थ के आधार पे वहाँ पे आपको जो है वो सेंटेंस के हिसाब से वहाँ पे चेंज होता रहता है इसका अर्थ, ठीक है। अगला सवाल है कि गाली माने खोरठे की हवा है। तो गाली यानी वो गाली दिए वाला ना है, यहाँ पे गाली देने का, गाली का यहाँ पे जो बात किया गया है वो होता है बंधन कर डोरा, है ना। यहाँ पे जो गाली का बात किया गया है वो किसके लिए बात किया गया है, तो यहाँ पे है बंधन कर डोरा, है ना। तो उसी के लिए यहाँ पे ए, गाली शब्द का प्रयोग किया गया है। अब देखिए इसका कई बार आप एक नाम सुना होगा, गाली गुचाए बाढ़ ले जाए, यानी बंधन तोड़ करके बढ़ते जाना, गाली गुचाए बाढ़ ले जाए, तो यानी जो बंधन है उस चीज़ को तोड़ करके, बंधन की रस्सी जो है वो उसको तोड़ करके और आगे बढ़ते रहना। कई बार होता है कि आपको खींचने का प्रयास कई लोग पीछे से करते हैं, जब आप आगे निरंतर सफल होते जाते हैं तो कई लोग आपको पीछे खींचने का प्रयास करते हैं, तो उस समय में आपको क्या करना पड़ता है, गाली गुचाए बाढ़ ले जाए, यानी बंधन तोड़ करके, वो सारे बंधन को तोड़ करके आप बढ़ते जाएं, उन चीज़ों पे आप ध्यान ना दें। गाली गुचाए का अर्थ होता है बंधन, यहाँ पे क्लियर हो गया। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। नेपोलियन, सिकंदर, याजीद, हिटलर जैसन बोड़ बोड़ दमगर शासक के केकर माथा कभू नाय काटल। तो बता दें कि बुधेक माथा, यानी बुधेक माथा यानी यहाँ पे बात किया गया है ना कि चाहे वो कितने भी बड़े शासक क्यों ना हो, वो हमेशा क्या है कि सबको तो रोक लिए, लेकिन बुद्धिमान मनुष्य को वो कभी नहीं रोक पाए। बुद्धिमान लो, लोगों को जो वो कभी वो लोग नहीं रोक पाए। यानी कहने का अर्थ है कि मान लेते हैं कि कुछ भी होता है, शासक पहले के क्या होते थे, राजा महाराजा जो होते थे ना, वो नहीं चाहते थे कि विज्ञान का ज़्यादा विकास हो, विज्ञान का वो ज़्यादा विकास नहीं करने देना चाहते हैं। क्यों ऐसा चाहते हैं? क्योंकि उन, उनको लगता है कि अगर विज्ञान का विकास ज़्यादा हो गया तो हमारा जो महत्व है वो कम हो जाएगा। और कहीं ना कहीं हुआ भी, ये सबके सामने है कि जैसे जैसे जो वो यहाँ पे विज्ञान का विकास होता है, तकनीकी विकास होता है, वैसे वैसे राजा महाराजाओं का महत्व जो था वो धीरे धीरे कम होता गया। तो वो लोग कभी नहीं चाहते थे कि ये तकनीकी विकास ज़्यादा हो, है ना। तो इसलिए हमेशा वो लोग जो वो किसी न किसी तरह से ये सारी बातें करते रहते थे। तो ये सभी चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। सकट ले रॉकेट तक के अर्थ बतावा। तो सकट ले रॉकेट तक पहले हमने बता दिया, गरु गाड़ी से लेकर के रॉकेट तक का विकास, यानी बैलगाड़ी से लेकर के रॉकेट तक के विकास के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। कविता सवागत में आयल मुहावरा के छांटा। तो सवागत कविता जो है यहाँ पे मुख्य रूप में कांखे कोरे रहे, गाली गुचवेक और घड़ी के बांधे, यहाँ पे तीन कविता के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो ये सारी चीज़ें, कांखे कोरे के हियाँ मतलब क्या होता है, एकदम नज़दीक। कांखे कोरे का अर्थ क्या होता है, एकदम नज़दीक रहना। गाली गुचवे का अर्थ हमने पहले बता दिया क्या होता है, बंधन तोड़ करके आगे बढ़ना, है ना, किसी की किसी भी बंधन को तोड़ करके और आगे बढ़ना, ठीक है। और घड़ी के बांधे, घड़ी के बांधे यानी मतलब नहीं बोलते हैं कि एक उसी के उसी के आधार पे चलते रहना, तो वो चीज़ है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे याद रखना है आपको। जैसा होता है कि जैसन चले हैं तैसने बना के राखे जोर, यानी नहीं बोलते कि जिस तरह से ये घूम रहा है तो घड़ी का क्या होता है, सुई जो वो दिन भर में इसी तरह से घूरते रहता है, घूरते रहता है, एक जगह पे फिक्स कर दिया है। तो ठीक उसी प्रकार से आप भी क्या है कि सुबह से शुरुआत किए, सुबह उठे, नाश्ता किए, खाना खाए, फिर जो अपना काम धंधा किए, फिर शाम को आए, फिर खाना खाए, फिर सो गए, फिर सुबह उठे, फिर वही काम कर रहे हैं, यानी वही चीज़ करते हैं, आपने नया कुछ भी नहीं सोचा। तो ये फिर वही बात हो गया कि आपने किया ही क्या अपने जीवन पे, जो चीज़ें का आपको बांध दिया गया घड़ी में कि यही चीज़ करते हैं, बस उसी तरह से पूरा जीवन आपने काट लिया। तो उसके बारे में यहाँ पे जो बात किया गया है, है ना। तो घड़ी के बांधे का अर्थ वही होता है। क्लियर हो गया। चलिए साथ ही साथ यहाँ पे जो भी है कि जो भी ज्ञान विज्ञान है उसको आगे आगे नहीं बढ़ने देना, उस पर बाधा पहुंचाना, ये सारी बातें यहाँ पे की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी मुहावरा के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया और मुहावरा को खोरठा में आहना कहा जाता है।
चेठगर बेगत जगत के कैसन देखो हत? तो चेठगर बेगत जो वो जगत को कैसा देखता है? गुजुर गुजुर, यानी गुजुर गुजुर का अर्थ यहाँ पे क्या है जी? तो ध्यान से यहाँ पे देखना जो है वो गुजुर गुजुर कहलाता है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। चेठगर के अर्थ बतावा। तो चेठगर का अर्थ यहाँ पे क्या होता है? तो चेठगर का अर्थ सजग, बुद्धिमान और तेज या उत्साही, ये सभी जो वो चेठगर का अर्थ होता है। तो एक सौ चौरासी का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चेठगर कौन शब्द है? तो चेठगर जो वो कैसा शब्द है? यह जो वो देशज शब्द है या ठेठ शब्द है। तो याद रखेंगे चेठगर जो वो कैसा शब्द है? देशज शब्द है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। दहनाय दिएक ये की लहक है? दहना दिएक या यह जो वो आहना है, और आना मतलब यह मुहावरा है। दहना दिएक मतलब क्या बोलते हैं? नहीं बोलते कि दहना देना। मुहावरा में कल ही हमने मुहावरा ए, के इसके बारे में आज भी हमने पढ़ा है, तो यहाँ पे भी हम लोगों ने देखा था, है ना। आज सुबह के वीडियो में हम लोगों ने देखा था मुहावरा में कि दहना दिएक यानी बोले लियो कि वहाँ ना खड़ा रही तो जैसे तैसे दहना करके और चल देतो, यानी काम ढंग से ना करतो। तो दहना देना यानी काम जो वो ढंग से नहीं करना, उसी को बोला जाता है दहना देना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रेखा के माने किए हुए तो रेखा, लकीर और लीक, ये सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। khortha काठे पइदेक खँडी कविता संग्रह कविता गुलेन कौन विचारधारक सपट या समर्थन लिखल गेल है? तो यहाँ पे मानववाद के समर्थन यहाँ पे करल गेल है। अगला सवाल देखते हैं। khortha काठे पइदेक खँडी में छुआ कविता कौन शीर्षक से आयल है? तो डीडी नुनू पापा खाऊ इसका सही आंसर हो जाएगा। मिलेट्स मर्सी कविता कवि कौन भाषा में खोरठा अनुवाद करल हत? तो देखिए मिलेट्स मर्सी, इसके बारे में आपको थोड़ी बातें हम बता देते हैं, उसके बाद हम फिर आगे बढ़ेंगे। पहले हम बता दें कि यह दरअसल मिलेट्स मर्सी जो ये कविता जो वो लिखा गया था पहले इंग्लिश में, पहले यह लिखा गया था इंग्लिश में झा जी के द्वारा। क्लियर हो गया। पहले इसको इंग्लिश में लिखा गया, बाद में इसका खोरठा में अनुवाद होता है, और इसका खोरठा में अनुवाद होता है वो नाम रखता है बाजरा कृपा, बाजरा कृपा। तो देखिए इसका नाम जो है वो बाजरा कृपा, इस नाम से जो वो खोरठा में अनुवाद होता है। तो ये दोनों चीजें याद रखना है। जबकि इंग्लिश में जो लिखाया गया था वो लिखा गया था मिलेट्स मर्सी, मिलेट्स मर्सी। तो इस नाम से जो वो पहले इंग्लिश में लिखा गया था, बाद में उसका जो वो खोरठा में अनुवाद होता है। दरअसल ए के झा जी जो थे ना, वो ऐसा नहीं कि केवल खोरठा में ही लिखते थे, खोरठा, हिंदी, बंगला, उर्दू, इंग्लिश, ये सभी भाषाओं में वो लिखा करते थे, और कई सारी रचनाएं उन्होंने जो वो इन सारी भाषाओं में लिखे हैं। तो ऐसा नहीं कि केवल वो खोरठा में ही लिखा करते थे, और भी कई ऐसी भाषाएं हैं जिसमें उन्होंने जो वो रचनाएं की है। ठीक है, आगे और भी कई ऐसे रचना के बारे में हम हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो यह मूल रूप से जो लिखा गया था वो किस में, तो अंग्रेजी में लिखा गया था, बाद में उसमें खोरठा में अनुवाद होता है। ठीक है, तो याद रखेंगे इन सारी चीज़ों के। तो किस भाषा, ए, कौन भाषा से खोरठा अनुवाद करल गेलै? अंग्रेजी भाषा से, और नामे हले मिलेट्स मर्सी, है ना, मिलेट्स मर्सी, ठीक है। तो पहले इस नाम से जो वो लिखा गया था। क्लियर हो गया क्यों लिखा गया था या आखिर में कविता इसका लिखने का मकसद क्या था? तो दरअसल मिलेट्स मर्सी जो कविता होता है ना, ये कविता लिखा जाता है उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ का जो अकाल पड़ता है उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, तो उस समय का जो सड़सठ में भारत में आए भीषण अकाल है, उसी के समय में अमेरिका के द्वारा भारत को कुछ मोटे अनाज भेजे गए थे। अब होता क्या कि उस समय हम लोग तो बिहार के बिहार के पार्ट थे, तो बिहार में भी देखा गया कि उस समय उस साल जो वो इतना भीषण गर्मी पड़ा था, पानी नहीं पड़ा था, जिसके कारण से खेती बाड़ी नहीं हुआ। अब खेती बाड़ी नहीं हुआ तो लोगों के पास खाने के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ा, क्योंकि ज़्यादा जनसंख्या भी यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ऐसे में, और ऐसा नहीं कि केवल बिहार में ही था, उस समय पूरे भारत में जो वो अकाल देखने को मिला था छियासठ सड़सठ में। तो होता क्या है ना कि उस समय मोटा अनाज जो है, मोटा अनाज में क्या क्या आता है ये सारी बातें आपको पता है, ज्वार बाजरा वगैरह जो होता है ये सब मोटा अनाज में आता है। तो वहाँ पे जो वो बाजरा बाजरा मंगाया गया था, और भी कई सारी बात ये चीज़ें जो वो अमेरिका से मंगाया गया था, लेकिन वो उसका क्वालिटी जो था ना बहुत ख़राब क्वालिटी था। लेकिन बोलते हैं कि भूख में भूख में आदमी मरता क्या नहीं करता, बस वही हाल है। मतलब भूखा पेट होता है तो कुछ भी आदमी जो मिला खा लिया, ये खराब खराब किस्म का ही था, लेकिन उसको भी किसी तरह से काट काटना था। लेकिन फिर वही हाल था, हर दिन एक जैसा नहीं होता है, अगला साल सब कुछ अच्छा होता है और भरपूर पानी पड़ता है, खेती बाड़ी अच्छा होता है, और फिर लोगों के साथ में सब कुछ पहले जैसा धीरे धीरे आ जाता है स्थिति। तो उसी को लेकर के यह कविता जो वो लिखा गया है मिलेट्स मर्सी। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। खोरठा काठे पैदे खंडी में काठ और खंडी के माने किए हुए, तो यहाँ पे हमने पहले बता दिया इसके बारे में, चालीस पहला और बीस पहला। खंडी यहाँ पे बीस पहला है और चालीस यहाँ पे काठ है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। स्वागत कविताएं कवि ए के झा ककरा स्वागत करल हत, तो नवा ज्ञान विज्ञान को स्वागत करने की बात यहाँ पे ए के झा ने किया है। राधा ले कविता ककर लिखल लागे, तो राधा ले कविता अजीत कुमार झा यानी ए के झा जी के द्वारा लिखा गया कविता है। अगला सवाल है कि मानुस ना मेड़ कविता कौन किताबें छपल है, तो मानुस ना मेड़ खोरठा काठे पइदेक खँडी है ना, यहाँ पे गैदे खंडी भी है, इसको आंसर नहीं कर लीजिएगा, ठीक है। तो खोरठा काठे पइदेक खँडी इसका सही आंसर हो जाएगा। बता दें कि इसमें गद्य रचनाओं को लिखा गया है, इसको गद्य रचनाओं को लिखा गया है, ये उन्नीस सौ चौरासी में लिखा गया था, जबकि खोरठा काठे पइदेक खँडी इसको उन्नीस सौ तिरासी में लिखा गया था। क्लियर हो गया। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है और दोनों ए के झा जी के द्वारा ही लिखा गया है, खोरठा काठे गैदे खंडी और पैदे खंडी। मीरा चाही गोला नाय कविता कवि की के लागत, तो मेरा चाही गोला नाय इसको जो ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है और इसके बारे में हमने पहले बता दिया। इसका अर्थ क्या होता है कि हमको सहायक चाहिए, शासक नहीं, हमको सहायक चाहिए, शासक नहीं चाहिए। तो मीरा चाहिए यानी हमको सहायक चाहिए जो सहायता करे हमारी, गोला नाय यानी शासक नहीं चाहिए जो हम पे शासन करे, अत्याचार करे, वैसे लोग हमको नहीं चाहिए। तो इसका अर्थ यही पे है जो इसको लिखा है ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं।
मीरा नामे कविता ककर लिखल लागे? तो मीरा जो वो कविता वो किसके द्वारा लिखा गया कविता है? तो a k jha जी के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। मीरा कविता की बात करें तो इसका रेडियो प्रसारण जो हुआ था वो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इसका जो वो रेडियो प्रसारण हुआ था। मीरा की भक्ति भावना पर सवाल जो वो उठाया गया है इस कविता के माध्यम से, यहाँ पे बातें की गई है। a k jha जी के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। मिलेट्स मर्सी कविता कौन जोखाएं या किस संदर्भ में लिखा गया है? तो इस कविता को जो लिखा गया है वो उन्नीस सौ सड़सठ के भारत एक भीषण अकालिक लेतारे यह कविता को लिखा गया है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा एग्जाम में। इसलिए हम अंत में एक आपको ऐसा वीडियो देंगे ना, आप घबराइए नहीं, हम चीज़ें हर चीज़ आपके लिए आसान कर देंगे। थोड़ा सा आप लोग धैर्य रखिए। एग्जाम के पूर्व में हम चाहेंगे कि आप लोगों को एक ऐसा वीडियो दिया जाए जहां पे हम आपको स्पेशली हाईलाइट कर दें कि यहाँ यहाँ से आपके प्रश्न जो वो सबसे ज़्यादा पूछने के चांसेस हैं, और आप लगभग जो वो वहाँ से आप जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो eighty to eighty, eighty to ninety percent प्रश्न जो है ना वहीं के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। बाकी का टेन परसेंट क्वेश्चन इधर उधर हो सकता है, लेकिन लगभग अस्सी से नब्बे प्रतिशत प्रश्न आपको उन्हीं टॉपिक से मिल जाएगा। ये हम अंत में आपको एग्जाम के कुछ पूर्व में हम आपको ये सारा टॉपिक आपको हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो उसके लिए और साथ ही साथ केवल टॉपिक क्लियर नहीं करेंगे, वहाँ से आपको जो भी बन सकते हैं वो सारे डाटा को भी हम आपके बीच में ला करके रखेंगे। तो आप लोग घबराइए नहीं, सब कुछ आसान होने वाला है। ये खोरठा ऐसा हो जाएगा जो कि आप जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो बिल्कुल सब कुछ आसान आसान सा दिखेगा आपके सामने। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। a k jha कौन कौन भाषाएं कविता लिखल हथ? तो a k jha हिंदी, बंगला, खोरठा और अंग्रेजी, ये सभी भाषाओं में जो ये लिखा करते हैं, है ना। तो ये सभी भाषाओं को ये लिखा करते हैं। जब, जब ये इन्होंने लिखने की शुरुआत करती है, करते हैं तो ऐसा नहीं कि कोई एक भाषा पे इन्होंने केवल खोरठा में ही अपना जो उपलब्धि हासिल किया है, इन्होंने कई भाषाओं में जो रचनाएं की है और ये भाषाएं यहाँ पे आपको ऑप्शन में दे रखा है। हिंदी, बंगला, खोरठा, अंग्रेजी आदि भाषाओं में जो इन्होंने लिखा है। क्लियर हो गया। a k jha खोरठा के छाड़ा आर कौन भाषाएं रचना करल हथ? तो हिंदी में, बंगला में, अंग्रेजी में, उर्दू में, संस्कृत में, ये सभी भाषाओं में इन्होंने रचनाएं की है। ठीक है, तो यहाँ से इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। a k jha भाषाविद, साहित्यकार, समाजसेवी के अलावा आर की हला? तो वो एक मौसम वैज्ञानिक, मौसम वैज्ञानिक भी थे, है ना। वो एक मौसम वैज्ञानिक भी थे जिन्होंने एक सिद्धांत दिया था, धारा गगन सिद्धांत, है ना, धारा गगन सिद्धांत। तो यह भी सवाल बन सकता है आपसे कि धारा गगन सिद्धांत जो वो किस खोरठा साहित्यकार से संबंधित है, तो ये a k jha जी से संबंधित है। क्लियर हो गया, आपको सारी चीजें स्पष्ट रूप में याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। संझुवैया कर माने की हवय? तो संझुवैया का अर्थ क्या होता है? तो संझुवैया का अर्थ जो होता है वो होता है संपादक। क्या होता है? संपादक इसका हिंदी अर्थ होता है। क्लियर हो गया? तो हो सकता है कि किसी रचना के बारे में आपसे पूछ ले कि इसका, इसके संझवैया के हला। अब संझवैया के मतलब आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर में इसका संझवैया का अर्थ क्या होता है, तो आंसर कहाँ से कीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। संझवैया का अर्थ होता है संपादक, क्योंकि खोरठा शब्दावली ही कठिन है। जब आप शब्दावली से घुल मिल जाएंगे पूरे तो आपको खोरठा जो वो बहुत कठिन नहीं लगेगा, लेकिन जब तक आप उसके शब्दों से आप परिचित नहीं हुए हैं तब तक आपको सारी चीज़ें कठिन लगेगा। क्लियर हो गया? जैसे एक यहाँ पे कविता इसमें दिया हुआ है मानुस ना मेड़, हम यहाँ पे एक कविता इसमें दिया हुआ है मानुस ना मेड़। इसमें से मानुस का तो अर्थ आपको पता चल गया कि मनुष्य होता है, लेकिन यहाँ पे मेड़ का अर्थ क्या होता है? मेड़ का अर्थ होता है मूर्ति, मूर्ति इसका अर्थ होता है। तो देखिए कुछ चीज़ें अगर आपको उसका अर्थ पता चल जाए तो आप चीज़ें जो वो स्पष्ट रूप में और अच्छे से याद कर लेंगे। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे सवाल पूछा गया कि चनफर मानुस आपन उद्देश्य पूर्वे खातिर कैसे बढ़ा है, ओज से, उत्साह से, लूर ढंग से। तो वो सभी तरीके से, जो एक चनफन मानुस यानी जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो इन सभी तरीके से आगे बढ़ता है। क्लियर हो गया? आंसर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। a k jha स्वागत कविताएं केकर स्वागत करोहत? तो बेस रीति नीति के स्वागत करोहत, है ना, बुद्ध के, ज्ञान के, तो वो सभी के जो वो समर्थन करते हैं, वो सभी का जो वो स्वागत करते हैं। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बुद्धि के, ज्ञान का, विज्ञान का और बेस रीति नीति के, ये सभी का जो वो स्वागत करते हैं। डहरेक डोवानी कर माने की हवत? तो डहरेक डोवानी, तो यह लिखा गया कविता किसके द्वारा है? तो इसका अर्थ होता है कविता कांदना। क्या होता है? कविता कांदना। डहरेक डोवानी का अर्थ होता है कवि आ, कविता कांदना या डहरेक डोवानी, है ना। डोवानी का अर्थ होता है कांदना, ठीक है, डहर का कांदना। डहरेक डोवानी यहाँ पे बा, बात किया जाए कि, की माने की हवत, तो डहर का कांदना, डहर का कांदना, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखना है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाएगा कि डहरेक डोमानी जो वो ककर लिखल कविता लागे, तो यह कविता जो वो a k jha जी के द्वारा लिखा गया है। क्लियर हो गया? तो यहाँ से भी प्रश्न जो वो बन सकता है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। अगर इस कविता की बात किया जाए तो उन्नीस सौ इक्यासी में जो वो रेडियो प्रसारण किया गया था इस कविता का, डहरेक डोमानी। लेकिन यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी और सी में भी कुछ उसी तरह से दिया हुआ है, तो आंसर इसका डी हो जाएगा, ठीक है, तीनों हो जाएगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि आपने पहला ही ऑप्शन देखा और अच्छा से उसको टिक करके और आगे बढ़ गए, लेकिन आपने दो ऑप्शन देखा ही नहीं, पता चला कि वो दोनों ऑप्शन भी होता और ऑप्शन डी होता, ये तीनों होता। या तो कई बार ऐसा होता है कि केवल एक ऑप्शन था, एक ऑप्शन मारना था, आपने डी में देखा उपयुक्त तो सभी, आपने बिना देखे उपयुक्त सभी मार दिया। ये दो कंडीशन आता है और ये दो कंडीशन से आपको बचना है।
तीसरा एक और ऑप्शन में कंफ्यूजन कहाँ पे होता है कि इनमें से कौन, एकर में कौन नाय लगे, आपको लगा कि कौन हक है, और नाय जो लिखता है ना ये यहाँ पे नहीं रहेगा, ये नाय यहाँ पे लिखेगा, पहला लाइन में खत्म हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे रहेगा नाय, ठीक है, और लागे। तो यहाँ पे क्या होता है कि ऐसा में लगता है कि यहाँ तक डहरेक डोबानी कर माने, माने यहाँ पे लिख दिया माने, और यहाँ पे नीचे लिखेगा नाय लाग, नाय होवत। तो ऐसा होता है कई बार ऑप्शन में आपको इस तरह से फंसाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीनों। डहरेक डोबानी का अर्थ रास्ते का कांदना, राह का सदन, ये थोड़ा सा यहाँ पे टाइपिंग एरर है, है ना, और मार्ग का क्रंदन। तो ये दोनों चीज़ें आपको, तीनों चीज़ें याद रखना है। डहरेक डोबानी में ककर मानवीकरण करल गेल है, तो डहरेक डोबानी में ककर मानवीकरण करल गेल है, डहर के, राह के, मार्ग के। तो ये तीनों एक ही बात है, है ना, डहर को ही, रास्ता को ही ये सारा चीज़ बोला गया है। कवि डहर कर हिया कौन रूप लेल हत, तो कवि जो वो रास्ता को जो वो किस रूप में यहाँ पे किस रास्ते की बात कर रहे हैं, किस डहर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कवि जो वो जिन, जिंदगी की डहर की बात कर रहे हैं, यानी जिंदगी का रास्ता की बात कर रहे हैं कि जिन, जिंदगी का डहर जो वो किस तरह से चलना चाहिए, है ना। तो उसके बारे में यहाँ पे बात जो वो कर रहे हैं। क्लियर हो गया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डहरेक डोमानी, है ना। डहरेक डोमानी इसका अर्थ होता है राह का रोदन या रास्ते का रोना। इसमें से दिखाया गया, बताया गया कि मूल कविता में जो मूल भाव है वो है प्रगतिशील विचारों के पथ पर चलने वाले की संख्या जो वो कम होने का दुख जो है वो बताया गया है। कि देखिए आपको नहीं बोलते हैं कि ये दो रास्ता है, एक रास्ता इधर चल रहा है और एक रास्ता जो वो इधर चल रहा है, ठीक है। अब बोलेंगे एक दूसरे का विपरीत क्यों क्यों है, हम बताते हैं। ये देखिए ये गलत मार्ग है, तो गलत मार्ग में आपको भीड़ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, और जो सही मार्ग है ना यहाँ पे भीड़ की अगर देखा जाए तो काफ़ी कम भीड़ देखने को मिलता है। तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो प्रगतिशील विचार का पथ जो है वहाँ पे लोगों का संख्या जो वो काफ़ी कम होता है, और बाकी जो गलत तरीके, गलत राह है, गलत राह में आपको कई लोग दिखाई देंगे, बहुत अधिक लोग यहाँ पे भीड़, अधिक संख्या में लोग जो वो दिखेंगे आपको। तो ये सारी बातें यहाँ पे कवि जी जो वो बताने का प्रयास कर रहे हैं झा जी। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। मानुस ना मेढ़ कविताएं, मेढ़ शब्द एक सही माने छांटा। तो मानुस ना मेढ़, यहाँ पे मेढ़ का, मेढ़ का अर्थ क्या है? मानुस ना मेढ़, मानुस ना मेढ़ नहीं है, मेढ़ है, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, बहुत टाइपिंग एरर है थोड़ा सा, क्या बोले, थोड़ा सा कंडीशन हम लोगों के साथ में अभी बहुत कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, बहुत कुछ बुरा ही चल रहा है, इसीलिए बहुत तरह आपको लगता है कि जितना आसानी से हम लोग दे पा रहे हैं वीडियो, लेकिन इसके पीछे में कितना दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है ये तो हम ही लोग जानते हैं। लेकिन चलिए खैर कोई बात नहीं, जो भी है ये सारी बातें इन चीज़ों को हम लोग टाल करके और आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं ताकि ये सारी चीज़ें हम लोगों के लिए बाधा साबित नहीं हो। तो मेड़ का अर्थ क्या होता है, यहाँ पे अभी हमने बताया कि मूर्त या तो फिर मूर्ति होता है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि मानुष ना मेड़ यानी मनुष्य है या मूर्ति है या मुरुत है। नहीं बोलते कि एकदम मुरुत जैसे काय खड़ा है यहाँ, यानी बिल्कुल अस्थिर खड़ा होना, तो मुरुत यानी मूर्ति जैसा। तो वही यहाँ पे बताया गया है इस कविता के माध्यम से। अगला सवाल देखते हैं, दादा भरोसे कतारी नाय हवे सही माने छांटा। तो यहाँ पे दादा भरोसे कतारी यानी पहला तो होता है कि अब यहाँ पे क्या सलाह दिया गया इस के माध्यम से, तो बोला कि अपने काम आपन काम आपने करा। पहला तो बात यह है कि अपना काम जो वो खुद कीजिए, पहली बात। दूसरा बात है कि आपन से ए, आपन से नाय तो बापों से नाय, यानी जो कार्य आप नहीं कर सकते वो कार्य और कोई नहीं कर सकता आपका। इसलिए आप अपने आप को ताकतवर मानिए, अपने आप को पहचानने का प्रयास कीजिए। आपसे ज़्यादा बुद्धिमान और आपसे ज़्यादा कार्यशील मनुष्य जो वो कोई नहीं है। आप खुद को पहले पहचानने का प्रयास कीजिए। और तीसरा है स्वयं की सहायता, है ना। तीसरा है जो अपने स्वयं की सहायता। कई बार हम जो वो खुद से हारने लगते हैं, तो वैसे सिचुएशन में क्या होता है कि खुद को सपोर्ट करने की आवश्यकता होती है, खुद को सहायता करने की ज़रूरत होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। दादा भरोसे कतारी यानी दूसरे के भरोसे में नहीं रहना चाहिए, नहीं तो वो काम का नुकसान ही होगा। राधा ले कविता शीर्षक के माने की है, तो राधा ले, राधा ले यानी राधा खातिर, राधा लागिन या राधे के लिए, राधा के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको याद आ रहा होगा, खातिर, लागिन, के लिए, ले, लेल, ये सभी कहाँ आता है? तो ये सभी हम लोगों ने पढ़ा है कारक में। कहाँ पढ़ा है? हम लोगों ने कारक में पढ़ा है। और वहाँ पे एक कारक हमने पढ़ा है हम लोगों ने संप्रदान कारक। कौन सा कारक? संप्रदान कारक हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ा है। ये क्या होता है? कारक का अर्थ होता है क्रिया यानी करना, किसी कार्य, कार्य को करना, है ना। तो कहता है कि किसी भी कार्य को करने का एक उद्देश्य होता है। आखिर में हम किस उद्देश्य के साथ उस क्रिया को करने चा, करना चाह रहे हैं। अगर मान लो कि हम पढ़ाई कर रहे हैं तो आज किस उद्देश्य के साथ हम पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमें एक अच्छी नौकरी चाहिए, तो इस उद्देश्य के साथ आप पढ़ाई कर रहे हैं। तो आपके सामने जो वहाँ पे, जैसे यहाँ पे हमने पूछा कि आप किस लिए, यानी ककर, ककर खातिर, ककर खातिर, यहाँ पे पहले लिख देते हैं तोहिन ककर खातिर पढ़ या पढ़ो ह, ठीक है। यहाँ पे हमने ये लिख दिया। तो देखिए यहाँ पे खातिर जो है, यहाँ पे इसका क्या अर्थ हुआ कि आप लोग किस लिए, या किसके लिए पढ़ रहे हैं? तो आप किसके लिए पढ़ रहे हैं? नौकरी के लिए। आपका जवाब होगा नौकरी के लिए। तो आपका क्या है, एक उद्देश्य है। अब देखिए, केवल नौकरी उद्देश्य नहीं है, पढ़ना केवल नौकरी ही उद्देश्य नहीं होता है, आप ज्ञान भी अर्जन कर रहे हैं, अपना एक बेहतर भविष्य भी यहाँ से निर्माण, भविष्य का निर्माण भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पढ़ाई का, पढ़ाई का एक ही मकसद होता है नौकरी प्राप्त करना, और ऐसा नहीं कि सभी पढ़े लिखे लोग नौकरी ही कर रहे हैं। और आपका झारखंड सरकार भी ये कहती है, और झारखंड के शिक्षा मंत्री भी कहते हैं कि सभी लोग पढ़े लिखे नौकरी ये थोड़ी न करेंगे, हर जगह पढ़े लिखे लोगों की आवश्यकता होती है। चलिए, एक जगह एक जगह ठीक भी बोलते हैं और कुछ मामलों में गलत भी बोलते हैं, लेकिन फिर भी चलिए उन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे संप्रदान कारक का जिक्र यहाँ पे किया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। राधा ले कविता मूल रूप में कौन भाषाएं लिखल गेल है? तो राधा ले कविता जो मूल रूप में लिखा गया था ना पहले, वो किस भाषा में लिखा गया था? तो वो लिखा गया था बांग्ला में, लेकिन उसका रूपांतरण जो वो खोरठा में बाद में ट्रांसलेट किया गया। ठीक है, तो याद रखना कि अगर राधा ले मूल रूप से जो लिखा गया था वो बांग्ला में लिखा गया था, बाद में उसको जो वो खोरठा में अनुवाद किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। राधा ले कविताएं ले कौन कारक की विभक्ति है? तो यहाँ पे हमने पहले बता दिया, संप्रदान कारक की विभक्ति है। साध माने की हुए? तो साध का अर्थ अभिलाषा, इच्छा, मुराद, ये सभी होता है। क्लियर हो गया। अगला सवाल है, भारतीय मोहड़ा शीर्षक मोहड़ा माने की हुए? तो मोहड़ा का अर्थ यहाँ पे एक तो होता है चेहरा और दूसरा है मुखौटा। तो यहाँ पे भारतीय मोहड़ा वन और भारतीय मोहड़ा टू, यहाँ पे आपको दो कविता दिखेगा, भारतीय मोहड़ा एक और भारतीय मोहड़ा दो। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि आखिर में इस कविता में लिखा क्या गया है, बताया क्या गया है भारतीय मोहड़ा एक और दो में। तो बता दें कि भारतीय मोहड़ा एक और दो में जो बताया गया है मुख्य रूप में, वो बताया गया कि भारत की जो वास्तविक स्थिति है ना, जो वास्तविक चेहरा है भारत का, उसको बताने का प्रयास जो वो इसमें से किया गया है। क्या है वास्तविक स्थिति? तो जो भी आपने देखा है भारत के संदर्भ में, चाहे वो जिस जिस आधार पे देखा जाए, क्या भारत का चेहरा। उन्नीस सौ उनहत्तर में इस कविता को लिखा गया, उन्नीस सौ उनहत्तर में, इसको उन्नीस सौ उनहत्तर बना देते हैं, उन्नीस सौ उनहत्तर। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत ए, भारत के मोहड़ा एक और भारत एक मोहड़ा दो, ये दोनों का रचना काल किया जाता है उन्नीस सौ उनहत्तर में। भारत एक मोहड़ा एक जो है, भारत एक मोहड़ा एक है, इसमें से बताया जाता है कि कवि ने भारत की सच्ची तस्वीर का प्रस्तुतिकरण किया गया इसमें, जिसमें से साधारण गरीब जनता की दीन दीन दशा दिखाई गई है कि भारत की जनता का वास्तविक स्थिति क्या है। लोग तो बहुत बोलते हैं कि हमारा भारत ऐसा है, वैसा है, ऐसे हो रहा है, वैसे हो रहा है, लेकिन ज़मीनी स्तर पर अगर देखा जाए कि एक गरीब का कि हालात कितना बढ़ा है, उसके जीवन ए, जीवन में कितना प्रभाव हुआ है, पड़ा है, वो सारी बातें।
ये सारी चीज़ें वहाँ पे बात किया गया है। और भारत एक मोहड़ा टू जो है इसमें से क्या बताया गया है, तो इसमें से बताया गया कि इसमें भारत के उच्च वर्ग के लोग जो हैं और उच्च वर्ण के जो ठाठ और शान है उस पर व्यंग्य किया गया है कि लोग जो वो आज यहाँ पे जो उच्च वर्ग के लोग हैं और कुछ उच्च वर्ण के लोग हैं उन लोगों की जो शान और ठाठ जो दिखाया जाता है उस पर व्यंग्य यहाँ पे किया गया है इस कविता के माध्यम से। तो ये सारी बातें इसमें से जो वो दिखाया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत एक मोहड़ा कविताएं कवि केकर चेहरा देखवल गेल है। तो भारत एक मोहड़ा में कविता में जो चेहरा दिखाया गया वो किसका, तो भारत का असली चेहरा, भारत एक, दोनों एक ही एक ही चीज़ यहाँ पे टाइप हो गया है, ठीक ना। एक दूसरा दूसरा था यहाँ पे कि भारत का जो लोग हैं यहाँ पे, है ना, तो भारत के जो गरीब गरीब लोग हैं उसकी स्थिति के बारे में यहाँ पे उस पर चर्चा किया गया है। और तीसरा है भारत एक लोग मजा लूटो होत, तो वो सभी बातों के बारे में यहाँ पे चर्चा किया गया भारत एक मोहड़ा में, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। मीरा चाही गोला नाही कविता केंद्रीय भाव की है, तो इसमें से केंद्रीय भाव जो दिखाया गया वो नारी चेतना का भाव दिखाया गया, नारी चेतना का भाव जो वो इस कविता के माध्यम से दिखाया गया है। मीरा चाहिए गोला नाई, है ना, सहायक चाहिए शासक नहीं। इसमें से दिखाया गया कि पुरुषों की पुरुषवादी मानसिकता से पति की जगह नारी का शासक बनने की प्रवृत्ति पर चोट किया गया है। नहीं बोलते हैं कि एक पति, कई बार ऐसा होता है ना कि पति ऐसा लगता है कि जैसे वो पत्नी पर शासक बन करके बैठा हुआ है। पति जो वो पत्नी के लिए ए, पति नहीं कह सकते हैं, बिल्कुल एक एक शासक के रूप में है, बिल्कुल जैसे शासन होता है ना, शासक के रूप में बन करके बैठा हुआ है। तो वही यहाँ पे पत्नी के रूप में यहाँ पे बताने का प्रयास किया जा रहा है कि हमको मीरा चाहिए, यानी हमारा जो सहायक चाहिए, ना कि हमारा शासक चाहिए, हम पर शासक करने वाला। तो यहाँ पे नारी की स्वतंत्रता की वकालत जो वो कवि जी के द्वारा किया गया है, ए के झा जी के द्वारा यहाँ पे किया गया है इस कविता के माध्यम से। और बताया गया कि नारी को जो वो उसके लिए जो वो एक सहायक चाहिए, शासक नहीं बनने की प्रवृत्ति, उसमें से पुरुषों के ऊपर में यहाँ पे चोट पहुंचाया गया है और उनको जो वास्तविक आईना दिखाया गया है, बोलते हैं ना कि वास्तविक आईना दिखाना, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। चलिए आगे आते हैं और अगले सवाल को देखते हैं। आज़ादी पहिल आंदोलन कर नाम अंग्रेज की देल है। तो आज़ादी पहिल आंदोलन, तो देखिए आज़ादी कविता जो है वो उन्नीस सौ तिरासी में लिखा गया है। अभी हमने थोड़ी देर पहले एक देखा था सवाल, है ना, उन्नीस सौ तिरासी। तो उन्नीस सौ तिरासी में इस कविता की रचना होती है। देश की आज़ादी के आंदोलन के का बखान इसमें से किया गया है और अब कह सकते हैं कि व्यवस्थागत आज़ादी के लिए जनता को जगाने का जो वो आह्वान किया गया है। अब देखिए होता क्या है ना कि देश की आज़ादी तो हो गई, लेकिन क्या आपकी व्यक्तिगत आज़ादी हुई है क्या?
तो सवाल उठता है कि नहीं, अभी भी नहीं हुआ है। हम ऐसा नहीं मानते कि नहीं हुआ है, कुछ हद तक हुआ है, लेकिन आज भी लोगों की है कि भले ब-, बोलते हैं कि सबको यहाँ पे बोलने का आज़ादी है, सबकी सबकी छूट है, लेकिन वैसा नहीं है। आज भी कई बाधाएं हैं। नारी के, नारी के पास घर में रहे तो घर, घर से लेकर के बाहर तक हर जगह, हर जगह जो वो उनके पास बाधा है, तो उनको कहाँ पे पूरी आज़ादी है। पुरुषों के पास में, उनके पास में भी कई तरह, कई तरह के रोड़ा है, उनके पास भी व्यक्तिगत आज़ादी नहीं है। बोलने के लिए है कि व्यक्तिगत आज़ादी है सबको, लेकिन वैसा नहीं है। वास्तविकता यही है कि सबके पास आज़ादी आज भी नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी विद्रोह के बारे में यहाँ पे बात किया गया है, है ना। तो इसका सही आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे सिपाही विद्रोह, सिपाही विद्रोह, लेकिन सिपाही विद्रोह के साथ साथ ये सभी नाम भी, नाम से भी जो वो दिया गया था। क्लियर हो गया। आज़ादी कविता कौन भावे कविता लागे? तो आज़ादी कविता जो वो यह देश प्रेम को दर्शाता है। देश प्रेम को लेकर के इस कविता को लिखने का प्रयास जो वो कवि, कवि जी के द्वारा किया गया है, झा जी के द्वारा। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, ए के झा कर देश प्रेम भाव कौन कविताएं झलका है? तो आज़ादी कविता में यह जो वो देश प्रेम झलकता है। क्लियर हो गया। और उन्नीस सौ तिरासी में इसका जो वो रचना किया गया था। बाजरा कृपा कविता मूल रूपे कौन भाषाएं लिखल गेल है? तो बाजरा कृपा मिलेट्स मर्सी, इसको मूल रूप में जो वो अंग्रेजी भाषा में लिखा गया है। क्लियर हो गया, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में लिखा गया था। कब लिखा गया था? उन्नीस सौ सड़सठ में। क्लियर हो गया। तो ये आपको याद रखना है। उन्हीं उस समय जो वो इंग्लिश में लिखा गया था पहले, बाद में उसका जो वो अनुवाद होता है, है ना, बाजरा कृपा के नाम से। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। बाजरा कृपा कविता, ए, कविता के अंग्रेजी से खोरठाएं के करल है? तो ए के झा जी ने करल है। बाजरा कृपा कविता अंग्रेजी शीर्षक की है तो उसका शीर्षक का नाम था मिलेट्स मर्सी, है ना, मिलेट्स मर्सी उसका सही आंसर हो जाएगा। सपटल साड़ा में केकर साड़ा, ए, साड़ा के बात कवि कहलत? तो सपटल साड़ा में केकर साड़ा के बात कवि जो वो यहाँ पे किए हुए हैं, तो भोला भाला लोग कर, टुंगरी धैर्य लोग कर और बोनतोरिया लोग कर, तो ये सभी लोगों के बारे में यहाँ पे बात किया गया है। अब देखिए सपटल साड़ा, सपटल का अर्थ होता है दबा हुआ और साड़ा का अर्थ होता है ध्वनि या तो आवाज। आप सभी को पता ही है कि खोरठा में ध्वनि को हम क्या कहते हैं, साड़ा कहते हैं, है ना। साड़ा ना मारे यानी बिल्कुल चुपचाप रहना। तो सपटल साड़ा और सपटल बिल्कुल एकदम, अरे डर से बिल्कुल सपेट गेलो यानी दब गया है कहीं पे एकदम स-, ए, नहीं बोलते कि एकदम सपेट गेलो यानी को, कोना पे कहीं दबर गया है। तो दबी आवाज, सपटल साड़ा का अर्थ क्या होता है, दबी आवाज। इस कविता को जो वो उन्नीस सौ तिरासी में लिखा गया था, उन्नीस सौ तिरासी में इस कविता को लिखा गया था सपटल साड़ा ए के झा जी के द्वारा। दरअसल इसमें वीर शहीदों की धरती जो वो झारखंड के भोले भाले निवासी आदिवासी सदान खुद पर होते शोषण का भी विरोध नहीं कर पाते। यही कह सकते कि यहाँ पे मुख्य रूप में जो बताया गया है वो बताया गया कि झारखंड में जो भी वीर शहीद हुए ऐसा एक धरती माना जाता है झारखंड में जितने, जिसमें से कई वीर शहीदों की धरती मानी जाती है झारखंड। उसमें से जो जो यहाँ पे रह रहे भोले भाले जो आदिवासी लोग हैं, सदान लोग हैं, वो खुद पर होते हुए शोषण का विरोध भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। उसके बारे में यह जो वो यहाँ पे बताया गया सपटल साड़ा। तो यहाँ पे किसके बारे में यहाँ पे बात किया गया है? तो भोला भाला लोगों के बारे में, टुंगरी धैर लोग कर, जो टुंगरी मतलब जो पहाड़ तरफ के लोग रहते हैं, बोन बोनतरिया लोग कर, जो बोन जंगल वगैरह में लोग रहते हैं, और भी कई लोग रहते हैं जो गरीब गुरबा लोग हैं, उसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। ठीक है, तो उसी को लेकर के यहाँ पे बात किया गया है सपटल साड़ा इस कविता में। बिरसा, तिलका, विश्वनाथ, भीखू भीखू क्रांतिकारी शहीद के नाम कौन पाठे आयल है? तो यह सभी बात जो वो किसमें किया गया? तो सपटल साड़ा कविता में इन सभी लोगों का जिक्र किया गया कि झारखंड में हमारे ऐसे ऐसे वीर वीर सपूत जो वो पैदा हुए, जो कि झारखंड में अपने कह सकते हैं कि आंदोलन आंदोलन में भाग लेकर के और बिना कुछ सोचे समझे जो वो शहीद तक हो गए, और आज वहीं पे उसी राज्य में जो वो लोग अपनी हक की लड़ाई या तो अपना शोषण का जो वो अच्छे ढंग से कम से कम विरोध भी नहीं कर सकते। चलिए उसको सुधारने की तो बात है दूर तक ही है कि उसका विरोध भी नहीं कर पाते हैं अच्छे से। तो ये सारी बातें यहाँ पे की गई है इसमें से। मोरेक लोर, मोरेक लूर, जिंदगी नाभान और चनफन मानुस, तो ये सभी कविता जो वो इसी के द्वारा लिखा, ए, इन्हीं के द्वारा लिखा गया है, a k jha जी के द्वारा ही लिखा गया है और सभी खोरठा काठे पइदेक खँडी में ही संबंधित है। वर्तमान झारखंड के गोटा टाका में के कतना भाग कहल गेल है? तो वर्तमान में झारखंड को अगर बात किया जाए कि एक रुपया, तो देखिए पहले होता था ना कि सोलह आना सही बोल रहा लो, सोलह आना यानी सोलह आना को जो वो एक रुपया माना जाता है गोटा टाका, तो सोलह आना यहाँ पे माना जाता है। तो उसमें से पूछा जा रहा है कि अब अगर देखा जाए कि वर्तमान झारखंड में गोटा टाका के कतना भाग कहल गेल है, तो यहाँ पे छः आना बात किया गया गोटा टाका में, है ना। कई बार लोग बोलते थे कि सोलह आना सही बोल रहे लो, तो इस तरह से आपने पहले पहले ये सारी बातें आप सुनते होंगे। तो वर्तमान झारखंड जो वो छः आना बताया गया है, छः आना जो वो दिखाया गया है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। जो डर गया सो मर गया, ये की हक है? तो पहला तो यह लोकोक्ति है और दूसरा यह नारा एक है, है ना। लोकोक्ति तो इसके बारे बारे में पता चल गया कि जो डर गया सो समझ लो कि मर गया, यानी जो डर गया वो पहले वो कोई काम वो कर ही नहीं पाएगा। तो किसी कार्य को करने के पहले पहले आपको साहसी बनना पड़ेगा, उसके बाद उस कार्य को आप कर, करने के लिए आगे बढ़ पाएंगे। और नारा तो है ही कि जो डर गया सो मर गया, है ना, इसके बारे में तो नारा तो आपको पता ही है। जिंदगी नाभान कर माने की हवत, तो जिंदगी नाभान है ना, तो जिंदगी नाभान ये उन्नीस सौ सड़सठ में उन्नीस सौ सड़सठ में इस कविता को जो वो लिखा गया था झा जी के द्वारा, a k jha जी के द्वारा, जिसका अर्थ होता है जिंदगी की अवनति, यानी जिंदगी का नभान यानी जिंदगी के अवनति यानी धीरे धीरे गिरावट।
जिंदगी का ढलान इसको बोल सकते हैं, है ना, जिंदगी का ढलान भी बोल सकते हैं। कवि अपने जीवन की चरम उम्र में और अपने विचार और कर्म के साथ समाज के सक्रिय रहने का संकल्प लेता है। इसमें से बताया गया है इस माध्यम से कि अपने जो भी अपने जीवन की चरम उम्र में अपने विचार और कर्म के साथ जो समाज के सक्रिय रहने वाले लोग हैं उसका संकल्प जो यहाँ पे बात किया गया उसी के संकल्प के बारे में यहाँ बताया गया है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। डीडी नुनू पापा खाऊ पाठ में छुआ साहित्य कर माने की हवा, तो छुआ साहित्य का अर्थ है बाल साहित्य, है ना, बाल साहित्य। छुआ साहित्य होगा यहाँ पे, लेकिन गीत है इसलिए यह नहीं होगा, नहीं तो छुआ साहित्य भी बोल सकते हैं इसको। छुआ साहित्य तो छुआ साहित्य तो पूछा ही गया है, ठीक है। चलिए डीडी नुनू पापा खाऊ पाठ कौन किताब से लेल गेले, तो यह khortha काठे पइदेक खँडी से लियल गेले। अगला सवाल कि डीडी नुनू पापा खाऊ में पापा माने की हवे, तो यहाँ पे पापा का अर्थ यहाँ पे रोटी से लिया गया है, ना कि किसी और चीज से। क्लियर हो गया, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आज का आखिरी सवाल है और इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि मोरेक लूर कविता के लिखल हथ और कहिया लिखल हथ, कहिया यानी किस वर्ष लिखा गया था, आपको यह भी लिखा बताना है, ठीक है। कहिया लिखल गया है ये बताना है और किस कविता से लिया गया है, किसके द्वारा लिखा गया है, ये सारी बातें आपको बताना है। क्लियर हो गया। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए। और आपका जो अगला टॉपिक होगा ये आप देख लीजिए, अगला टॉपिक जो वो आपका ये कंप्लीट है, है ना। तो इसमें से आपका जो वो अगला टॉपिक होगा दामोदरी कोराएं, जो कि कई लोगों का डिमांड भी है कि दामोदरी कोराएं से आप कर दीजिए। तो हमने पहले ही बताया था कि धैर्य रखिए, एक एक करके सभी चैप्टर्स को हम लोग कंप्लीट करेंगे और कोई चैप्टर जो वो हम लोग छोड़ने वाले नहीं हैं, है ना, सारी बातें। और ये आपका फिर भी आपको बता दें कि यह कंप्लीट वीडियो नहीं है, इसमें से बहुत सारी चीज़ें अभी ऐड करना बाकी है और उसको लेकर के फाइनल वीडियो आपको तो मिलेगा ही, उसके लिए आप निश्चिंत रहें। तो तब तक के लिए आप हमारे साथ अंत तक बने रहें, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।